आखिर वो वक्त आ ही गया बच्चों जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था, आपको और आपके दोस्तों और आपके पूरे फैमिली और हमारे पूरे टीचर्स मेंबर को जिस घड़ी की इंतजार थी वो घड़ी आ गई। मतलब क्या, हमारा एग्जाम सीरीज का जो मिशन है वो खत्म होते हुए और आपका एग्जाम में बैठने का एग्जाम वो तीन घंटे में आपके इस पूरे साल को क्या करना है भाई, पूरा डील करना है उस तीन घंटे में, उसका दौर आ ही गया। कैसे वक्त फिसलते फिसलते अब आपके मार्च के क्या है भाई, मार्च में जो एग्जाम का फेस्टिवल है उसके बारे में शुरुआत करने के लिए आ ही गया क्या आपके एग्जाम का फेस्टिवल। तो भाई मार्च का शुभारंभ होने ही वाली है और मार्च में आपको क्या चालू होने वाला है, boardexam चालू होने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश कुमार साहू और अब मैं आपका स्वागत करता हूं किसमें, हमारे जो सुप्रसिद्ध और आपके फेवरेट कौन सा भाई, आपके Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं भाई। तो हम आज बात कर रहे हैं टेंथ science के बारे में, आज चर्चा करने वाले हैं और इस चर्चा का विषय रहेगा क्या सर, वो रहेगा आपके एग्जाम के स्ट्रेटजी और एग्जाम के कैसे आप क्या कर रहे हो, एग्जाम को फेस कर रहे हो और आपको टाइम मैनेज हो पा रहा है सर या नहीं हो पा रहा है, आपको लिखना कैसे है, इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो मैं बात कर रहा था कि इसके बारे में भाई, हम मार्च में आ ही गए, इस मार्च में आपका पूरा एग्जाम सीरीज चलने वाला है। कौन सा एग्जाम सीरीज सर, हमारा रिटर्न वाला एग्जाम सीरीज। इतना दिन तो आपने पढ़ लिया जितना पढ़ना था, अब जो आ रहा है क्या, लिखने की बारी, अभी परफॉर्मेंस की बारी है बच्चों। और परफॉर्मेंस की बारी आ रहा है तो हमारे मन में क्या आ रहा है सर, हमारे मन में आ रहा है कुछ प्रेशर आ रहा है सर। हम सोचने लग गए हैं एग्जाम के बारे में, एग्जाम होती क्या है सर, और हमारा माइंड जो है थोड़ा से क्या हो जा रहा है, जंक हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि अब प्रेशर तो आ ही गया है, क्योंकि हमने साल भर पढ़ रखा है सर, जितने इस मंथ में, जिसने दो मंथ में हमने किया रिवीजन वो सब तो कर ही लिया सर, अब बारी आ गई है क्या, लिखने की। तो एग्जाम का प्रेशर हमें आ ही रहा है, अब इसका क्या करना है भाई, सॉल्यूशन करना है। तो सॉल्यूशन करते हुए मैं बताना चाहूंगा भाई क्या, उसको हटा देना है प्रेशर को और, और चर्चा करना है किसके बारे में सर, चर्चा करना है हमें आपके क्या, स्ट्रेस को दूर करने के बारे में चर्चा करना है। तो कैसे स्ट्रेस को दूर करेंगे भाई, स्ट्रेस को दूर करने के बारे में चर्चा करेंगे तो आपको ये पता चलेगा सर कि हमें लंबी गहरी श्वास लेना है पहले। देखो जैसा कि हमारी दीदी ले रही है, अब ये बोल सकते हैं कि सर एग्जाम का प्रेशर तो हर कोई को होता है, लंबी गहरी सांस लेने से क्या होता है, तो ठीक है ना भाई, कुछ भी ना हो तो भी कर लो। कुछ चीजें ऐसा होता है जिसको कुछ भी करने मतलब क्या होता है, कुछ फायदा ना हो तो भी किया जाता है। जैसे क्या, खाली रहो तो मोबाइल स्क्रॉल कर देते हो, कुछ मिलता नहीं फिर भी कर देते हैं ना। तो उसी कड़ी की मैं शुरुआत आज करने वाला हूं भाई। और सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहूंगा एग्जाम को लेके, एग्जाम के बारे में चर्चा करके। तो भाई एग्जाम का प्रेशर तो आ ही गया होगा, एग्जाम को दूर करने के लिए मैं बोलूंगा लंबी गहरी सांस लो और चुपचाप स्टार्ट करो हमारे वीडियो लेक्चर का आनंद लेते हुए, और इसी एग्जाम की सीरीज के दौरान, इसी एग्जाम के प्रिपरेशन के दौरान जब भी आपको स्ट्रेस आता है, चुपचाप शांत बैठना और लंबा गहरा श्वास लेना पहले, उसके बाद जो एक्शन लेना है, जो करना है वो अच्छे से करना बच्चों। तो चलो भाई शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सर, हमें पता चलता है क्या कि हमारे माइंड में सबसे पहले जरूरी चीज है क्या सर, कि एग्जाम के लिए हमारे अंदर आग होना चाहिए, एग्जाम के लिए हमारे अंदर में क्या चाहिए, जोश होना चाहिए। और बोलेंगे क्या सर, कर हर मैदान फतेह। क्यों? क्योंकि हमें पता है सर कि एग्जाम की लड़ाई हमने लड़ी है, तीन घंटा हमें एग्जाम दिलाना है और अपने आप को मोटिवेट रखना है, अपने आप को एकदम क्या रखना है भाई, इंस्पायर होते हुए जैसे अपने आप को मोटिवेट रखना है इस एग्जाम के पूरे दौरान। तो उसी मोटिवेशन को लेके भाई हम चलेंगे कहाँ, हम चलेंगे सर, आगे बढ़ेंगे और हमें बात करनी है क्या, मैक्स थिंग हैपन करना है, मतलब चीजों को जितना है उसको हमें पूरा करना है सर, उसके बारे में हमें बात करनी है। अब वो चीजों को कैसे बात करना है सर, कैसे पूरा करना है, उसके बारे में आज चर्चा करते हैं। और आज का हमारा टॉपिक का विषय क्या है बच्चों, हमें बात करना है किसके बारे में, हमें बात करनी है क्या, पेपर में कैसे उत्तर लिखना है और टाइम मैनेज कैसे करना है, उस पर चर्चा कर रहे हैं। तो भाई दिल थाम के बैठिए और मस्त से और मजे से बिल्कुल हमारे लेक्चर का आनंद लीजिए और साथ में अपने मन को बिल्कुल हर चीज छोड़ के बस इस लेक्चर पर कॉन्सेंट्रेट करिए और थोड़ा सा ही सही अपने टाइम को स्ट्रेटजी में बनाने में बिल्कुल टाइम निकालिए, क्योंकि एग्जाम के दौरान आपको सिर्फ पढ़ने से ही बात नहीं बनेगी, आपका जो परफॉर्मेंस है उस तीन घंटे में कैसे है वो पूरा आपका साल डिसाइड करने वाली है। अब मैं आपको ये बोलकर प्रेशर फील नहीं करा रहा हूं भाई, क्यों सर, क्योंकि आपको तीन घंटे में लिखना है। तीन घंटे में लिखना है मतलब क्या, आपको इस पूरे आपको जो चल रहा है जो दसवीं क्लास का पूरा सेशन, उसको आपको तीन घंटे में उस पेपर को टाटा बाय बाय करना ही है। कैसे, हिंदी से शुरुआत हो रही है सर, खत्म कर रहे हैं हम कब, हम science और एसएसटी और संस्कृत में खत्म करेंगे। उस तीन घंटा में आपको पूरा सिलेबस को कवर करते हुए लिखना ही बच्चों, है ना। तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे और कुछ बेसिक जानकारी क्या करना है भाई, कैसे आपको पेपर में उत्तर लिखना है इसके बारे में करेंगे। कुछ Sample Paper भी रहेगा जिसके बारे में डिस्कस करेंगे, कितना मिनट किस क्वेश्चन को देना है इस पर चर्चा करेंगे भाई। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करेंगे तो पता चलता है सर कि हमें कुछ निर्देश भी दिया जाता है एग्जाम में, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो हमें क्या निर्देश मिलता है बच्चा, हमें मिलता है सर क्या, शुरू में ही आपके एग्जाम क्या क्वेश्चन पेपर मिलता है। अब ये, ये तो पता ही है, पूरा डिटेल्स वीडियो आपको पूरा इस एक मंथ के पीरियड में आपको दे चुका हूं भाई, आप पूरा देख सकते हैं क्या क्या कैसे कैसे क्वेश्चंस आया गया है वो पूरा दे चुका हूं भाई। अब बात करते हैं, अब एग्जाम में बैठ गए समझिए, और एग्जाम में बैठते ही आपको ये सब निर्देश दिखाई देता। अगर आपको पढ़ना है उसमें तो पढ़ सकते हैं, अगर आपको लगता है तो, नहीं तो फिर हम बता ही देते हैं क्या लिखा है उसके बारे में, फिर आगे बढ़ते हैं। तो हमें क्या पता चलता है सर, सबसे पहले बोलेगा सब, सभी प्रश्न अनिवार्य है, ठीक है, हम सब क्वेश्चन करने के लिए तो बैठे हैं, ठीक है, हमें करना ही है। फिर वस्तुनिष्ठ प्रश्न जितना है, है ना, कौन सा प्रश्न क्रमांक एक में रहेगा जिसमें तीन भाग रहता है, कौन भाई, अ ब और स, मैं डिस्कस कर चुका हूं। कौन सा भाई, अ ब स, जिसमें क्या क्या रहेगा भाई, अ भाग में क्या रहता है सर, अ भाग में पांच बहुविकल्पीय प्रश्न, मतलब क्या एमसीक्यू रहता है, और पांच जो खंड ब में क्या रहता है सर, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, खाली स्थान भरना है। और जो पांच बच गया वो क्या रहता है भाई, वो रहता है क्या, वो रहता है आपके उचित संबंध जोड़िए। ये जो है प्रत्येक प्रश्न में कितने कितने अंक रहता है सर, एक एक नंबर, मतलब पांच दिया हुआ पंद्रह, मतलब फिफ्टीन जो क्वेश्चन है वो आ रहा है किसमें सर, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स और क्या भाई मैच द फॉलोइंग में आ रहा है, ठीक है। तो पंद्रह नंबर का कहां से आपको पता चला, शुरू के प्रश्न एक में पंद्रह नंबर का क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। ये पहला निर्देश हुआ। फिर दूसरा में क्या बोलता है सर, दूसरा निर्देश हुआ। तीसरा में क्या बोलता है, प्रश्न क्रमांक दो से प्रश्न क्रमांक छह तक, है ना। अब दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, वो कितना है सर, वो पांच क्वेश्चन है दो से छह तक, उसमें कितने नंबर मिलेगा, दो नंबर मिलेगा। अब वो बोलेगा सर क्या कि कितने शब्द का है ये, अधिकतम शब्द तीस शब्द है बोल रहा है, है ना। मैं इस पे आऊंगा थोड़ी देर बाद, वीडियो के बीच में आपको पता चल जाएगा कि कितना कितना लिखना है, मैं इस पर चर्चा करूंगा। फिर उसके बाद दूसरा क्या निर्देश क्या देख रहा है, देखो नेक्स्ट में प्रश्न क्रमांक सात से प्रश्न क्रमांक दस तक अति लघु त्रिप्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न पर तीन अंक निर्धारित है और उत्तर की अधिकतम सीमा इतना है। तो देखो सात से दस जो चार क्वेश्चन आ रही है वो कहां है भाई, सात नंबर प्रश्न से दसों नंबर के प्रश्न जो कि तीन अंक के क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखें प्रश्न क्रमांक ग्यारह से चौदह अंक का जो क्वेश्चन है, सॉरी चौदह नंबर, ग्यारह से चौदह मतलब क्या, जो तीन क्वेश्चन आ रही ग्यारह बारह तेरह चौदह, मतलब चार क्वेश्चन, वो किस कितने नंबर का है सर, वो आ रहा है चार अंक का। तो चार अंक का चार क्वेश्चन आ रहा है, वो कहां से कहां है सर, ग्यारह से चौदह, ठीक है। इसमें कितना लिखना है इस पर भी चर्चा करूंगा मैं। फिर बात करते हैं प्रश्न क्रमांक देखो कितने से, पंद्रह से सोलह, मतलब सिर्फ दो क्वेश्चन आ रहा है पांच अंक की, वो, वो जो है कितने नंबर में है भाई, पंद्रह और सोलह नंबर के क्वेश्चन। और पेपर के सबसे लास्ट में मिलेगा आपको क्या, वो मिलेगा आपका सत्रह से अठारह तक के, है ना। दीर्घ उत्तरी प्रश्न रहेगा, सबसे दीर्घ वाला जो रहेगा उसमें छह अंक रहेगा। इसका अंक कितना है भाई, छह अंक निर्धारित रहेगा। उत्तर के अधिकतम शब्द जो है डेढ़ सौ शब्द रहेगी। इसके बारे में आने वाला हूं थोड़ा देर में। तो ये जो पूरा सीक्वेंस था वो क्या बता दिया सर, कैसे क्वेश्चन जो है शुरुआत कहां से हुआ है, एक नंबर दो नंबर से लेकर जा रहा कहां छह अंक तक। पूरा डिटेल्स वीडियो आपको मैं पूरा दे चुका हूं भाई, आप देख भी दिए होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब बात हुई किसका सर, सीक्वेंस का, नंबर कैसे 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 आ रहा है सर, एक नंबर के क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, छह नंबर। फिर देखते हैं कि प्रश्न क्रमांक ग्यारह से लेकर अठारह तक के प्रश्नों में आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, उत्तरों में आवश्यकता अनुसार चित्रों का समावेश कीजिए। भाई बताने की जरूरत नहीं है, आपको तो पता ही है, मैंने कई बार डिस्कस किया। जहां जरूरत है भाई हमें डायग्राम बनाना ही है, बनाना है, बनाना ही बनाना है, क्योंकि देखने वाला भाई, जांचने वाला क्या करेगा सर, आपका जो डायग्राम बना हुआ है, जो बनाया हुआ है, उससे मार्क्स देने वाला है, ठीक है। और बोलता है कि ग्यारह से अठारह तक, मतलब मैं बार बार डिस्कस किया हूं कि तीन नंबर तक के क्वेश्चन ए बी सी तीनों सेट में अलग अलग रहता है। कैसे, जो आपके एक नंबर की क्वेश्चन है, है ना, और जो दो नंबर क्वेश्चन और तीन number question, set A set B set C तीनों में अलग अलग रहेगा। मतलब आप चाह के भी बगल वाले दोस्तों से नकल नहीं मार सकते, है ना। अब ये तीनों अलग अलग है। उसके बाद जो चार नंबर के क्वेश्चन है और कितने नंबर भाई? छह अंक के क्वेश्चन। चार नंबर में भी ऑप्शंस रहेगा, पांच नंबर में भी ऑप्शन रहेगा और छह नंबर के में भी ऑप्शंस रहेगा। मतलब क्या, एक आता है तो उसको बनाओ, नहीं तो फिर दूसरा बना सकते हो वाली ऑप्शंस रहेगी चार नंबर, पांच नंबर, छह अंक। यही बता रहा था लास्ट निर्देश। ठीक है बच्चा, यहां तक की बात समझ में आई, क्लियर हुआ, आगे बढ़े। अब ये तो सर समझ में आ गया, अब लिखना कैसे उस पर जाएंगे। उस पर जाने से पहले मैं बता दूं कि एमसीक्यूज और आपका क्या, आपको फिल इन द ब्लैंक्स और जो आपको मैच द फॉलोइंग है वो किस टाइप में आता है और आपको कैसे लिखना है, इसके बारे में थोड़ा चर्चा कर देता हूं। फिर उसके बाद चलेंगे दो नंबर के क्वेश्चन कितने शब्दों में लिखना है, तीन नंबर के क्वेश्चन कितने शब्दों में लिखना है और चार नंबर के क्वेश्चन कितने शब्दों में लिखना है, उस पर हम चर्चा करेंगे भाई। और आपको पूरा बताएंगे कि इसके बारे में आपका मेंटलिटी कैसा होना चाहिए एग्जाम के दौरान, प्रिपरेशन के दौरान कैसा होना चाहिए, इस पर हम चर्चा करेंगे भाई। तो बिल्कुल हमारे वीडियो में बने रहिए बच्चा, और बिल्कुल कम से कम अपना समय निकालिए दिन में, कितने कि, किसके लिए, स्ट्रेटजी बनाने के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जरूरी है माइंडसेट। हर टीचर आपको बता देंगे कैसे करना है, क्या करना है बच्चा, लेकिन माइंडसेट तो आपको निर्धारित करना है। तो आज उसी माइंडसेट पे हम फोकस करेंगे। तो चलो भाई शुरुआत करते हैं। तो माइंडसेट में फोकस करने से पहले क्यों ना सर कुछ Sample Paper देख लेते हैं। तो देख लेते हैं भाई एमसीक्यूज कैसा आता है सर, देख लेते हैं। तो भाई Sample Paper में क्या रहेगा सर, वही रिपीटेड क्वेश्चन जो है मैं उसको लेकर आया हूं और आपको बता दूंगा कि कैसे टाइप क्वेश्चन को आपको लिखना है। हमें सिर्फ और सिर्फ उद्देश्य है कि कैसे इसका Answer लिखना है। तो देखो पहला प्रश्न जो आया, सब निर्देश पढ़ने के बाद आप देखो पलटा क्या कर दिए, पन्ना पलट दिए। देखते हो सर पहला क्वेश्चन क्या दिखा है, सही विकल्प चुन, सही विकल्प चुनिए और Answer दीजिए। तो ये ऐसा जैसे ही दिए क्वेश्चन है ना। फिर देखो दूसरा, देखो पहला का Answer देख लो, लिथियम सोडियम और पोटेशियम के परमाणु के आकार का बढ़ता हुआ क्रम होगा। अब ये पूछा है क्वेश्चन, तो आपको कैसा करना है सर, आपको तुरंत क्या करना है, आपको लिखना है कैसे बच्चा, आपको लिखना है Paper में ही, है ना। Paper में शुरुआत करोगे किससे भाई, उत्तर क्रमांक एक का, ये क्या है भाई, आ है, आ है कि नहीं भाई, क्योंकि ये है आपका सेक्शन नंबर कौन सा, प्रश्न क्रमांक एक का ए, सही विकल्प। उसके बाद ब में क्या है, बी में क्या है, वो है आपके रिक्त स्थान। तो पहले ऐसे लिखना बच्चा, सबसे पहले ऐसे लिखोगे, उसके बाद आपको पता चल गया कि आप किसके बारे में लिख रहे हो भाई, एमसीक्यू के बारे में लिख रहे हो। जांचने वालों को भी पता चल गया कि आप एमसीक्यू के बारे में बात कर रहे हो। फिर अगर आपको लगता है कि टाइम है आपके पास, है ना, तो आप क्या कर सकते हो, आपको अगर चाहिए तो ये भी लिख सकते हो बच्चों, ये वाला लाइन लिख सकते हो। एक लाइन का है क्वेश्चंस तो लिख दो। उसके बाद क्वेश्चन का जैसे ये लिख सकते हो क्वेश्चन एक, अगर आपको लगता है कि लिखना करके या फिर आपको आदत है इस चीज का लिखने का तो लिख सकते हो, नहीं तो फिर मेरे ख्याल से अगर आपको लगता है क्वेश्चन को टफ है या नहीं वो लेवल जानने के लिए सबसे पहले क्या करोगे, अच्छा माइंडसेट के बारे में बात कर लेता हूं मैं। जैसे एग्जाम हॉल में गए, ठीक है, उसके बाद क्या करना, सबसे पहले आपको करना है, पहले तो गहरा लंबा सांस लेना है पहले, भले आसपास के लोग आपको देखने लग जाए लेकिन आपको गहरा लंबा सांस लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है भाई, पहले एक नंबर के क्वेश्चन देखना चालू करना, फिर दो नंबर के क्वेश्चन देखना, तीन नंबर क्वेश्चन, चार नंबर, पांच नंबर और छह नंबर, पहले एक बार देख लेना भाई। फिर आपको पता चल जाएगा, हल्का फुल्का ही सही आपको आइडिया हो जाएगी कि Paper का लेवल कैसे है।
अब अगर थोड़ा टफ लगा आपको तो आप क्या सोचोगे, सर मैं बना पाऊंगा कि नहीं, या फिर मैं कैसे करूं, यह चीज आपको लगने लग जाएगी। लेकिन आपको माइंडसेट को क्या करना है, क्लियर रखना है। माइंडसेट ऐसा नहीं कि आप क्वेश्चन का लेवल देख के घबरा गए और हार मान गए, ऐसा नहीं करना है। हमें क्या सोचना है, कर हर मैदान फतेह, मतलब हमें हर मैदान में जीत के आना है बच्चा। तो हमें क्या करना है, हमें माइंड में ये चीज क्लियर रखना है कि सर पेपर जो भी लेवल का है मैं शुरुआत तो करने वाली हूं, और शुरुआत करूंगी तो कहां से करूंगी, या फिर करूंगा तो कहां से करूंगा, मैं शुरुआत करूंगा शुरू से। तो मैं बता रहा हूं कि शुरुआत जैसे आप पढ़ लिए तब उसके बाद क्या करना है सर, चुपचाप आपको सीधा उत्तर क्रमांक एक का लिखना। अगर आपको लिखने का मन करता है तो क्वेश्चन बस लिख देना, क्वेश्चन क्या, लिथियम सोडियम पोटेशियम के परमाणु के आकार का बढ़ता हुआ क्रम होगा। उसके बाद चुपचाप आपको क्या करना है बच्चा, उत्तर लिखना है। और सही उत्तर क्या है भाई, इसका सही उत्तर है पहला। तो आप लिखना उत्तर करके लिथियम, ये ये कर देना, लिथियम सोडियम, ये रहा पोटेशियम, ये हो गया उत्तर क्रमांक एक का पहला। फिर दूसरा कैसे करोगे, क्वेश्चन नंबर दो, ये करना बच्चा, क्वेश्चन लिख देना सर जैसा है उसको, फिर उसके उत्तर करना, कितना लाइन छोड़ना है, कोई बोलेगा तो सर दो लाइन छोड़ देना बीच में, कोई दिक्कत नहीं है। फिर ये क्वेश्चन लिख देना, फिर उत्तर में क्या आ जाएगा भाई, चलो देखो ये जैविक घटक कहा जाता है, किसको कहा जाता है भाई, अब घटक उपभोक्ता उत्पादक किसको कहा जाता है सर, सभी को। उत्तर में आया है क्या, डी, सभी को। यहां तक की बात समझ में आई। ये हुआ किसका, पहले का दो क्वेश्चन। फिर तीसरे क्वेश्चन में चलोगे आप, पता चलता है सर डार्विन का सिद्धांत आधारित है। फिर क्या करना, क्वेश्चन नंबर तीन लिखना, और किसके ऊपर आधारित है भाई ये, ये आधारित है सर मेंडल के वंशागति नियम से, कोशिका सिद्धांत से, कि अपनी यात्रा के दौरान किए गए अवलोकन से। तो आंसर क्या लिखना भाई, मेंडल सॉरी डार्विन का सिद्धांत आधारित है, क्वेश्चन को लिख देना। क्वेश्चन नंबर तीन आपका आ गया, क्वेश्चन तीन। फिर आपको लिख देना क्या बच्चा, उत्तर ए, अपनी यात्रा के दौरान दिए गए अवलोकन से। ठीक, ये हुआ इसका। उसी प्रकार इसमें भी जाना, आधुनिक आवर्त नियम प्रतिपादित किया, वो भी आप ऐसा करना, लिखना, उसके बाद आंसर करके क्या लिख देना भाई, मोस्ले ने किया सर। रात को जब हम सोए रहते हैं तो फिर क्या होता है, किसका वो चलता है, पीयूष ग्रंथि द्वारा होता है, तो उसको भी लिख देना, मेरुरज्जु क्या है उसका, उसका भी आंसर लिख देना। तो इस प्रकार आप क्या कर दिए, एमसीक्यू का डील कर दिए। अब यहां तक का रोल खत्म हुआ भाई। अब इसके बाद हमें चलना है सर, चाहे कुछ भी हो जाए आपको शुरुआत करना है किससे, प्रश्न क्रमांक एक से, क्योंकि जांचने वाला का मानसिकता पहले क्या रहता है, उनके पास एक ही बस का पेपर नहीं है, उनके पास सौ लोगों का पेपर है। वो शुरुआत करना चाहेगा किससे, जैसा कि हमारा आइडियल कंडीशन है, जैसा कि हमारा क्वेश्चन पेपर है एक नंबर से चालू हुआ है, तो वो जांचना भी पसंद कैसे करेगा, एक नंबर से ही जांचना पसंद करेगा। बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं कि शुरुआत वो करना चाहिए जहां से आपको आता है, और साथ ही साथ बड़ों से करो।
तो भाई मुझे तो एक नंबर क्वेश्चन भी आता है, सबको आता है एक नंबर क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन से भी शुरुआत कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन शुरुआत कर दो ना भाई एक नंबर क्वेश्चन, उसके बाद भले पांच नंबर के छह नंबर के चले जाओ। शुरुआत किसी भी हाल में एनी हाउ आपको करना है। कहां से बच्चा? एक नंबर के क्वेश्चन से शुरुआत करना है। आप विज्ञान बस की बात नहीं कर रहा हूं मैं, आपको जो भी सब्जेक्ट है उसको एक नंबर के क्वेश्चन आ रहा है आपका, उसको बिल्कुल करिए, तब जाके आप बड़े क्वेश्चन में जाइए। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है भाई, मुझे अच्छा लगा है और मुझे भी मार्क्स भी अच्छे मिले अपने टाइम में। मैं बहुत एग्जाम दिलाया हूँ और बहुत थ्योरी भी लिखा हूँ, बहुत एमसीक्यूज भी डील किया हूँ और आज भी एग्जाम में लिखता हूँ। तो मैं शुरुआत करता हूँ एक नंबर के क्वेश्चन से, क्योंकि जांचने वाला का मानसिकता किस पर निर्धारित रहता है भाई, वो क्वेश्चन के पैटर्न पे। उनके पास सौ गट्ठे हैं, डेढ़ सौ गट्ठे, दो सौ गट्ठे हैं, उनको खत्म करना है तो वो शुरुआत कहाँ से करेगा? एक नंबर क्वेश्चन से करेगा तो उनको ज़्यादा ही अच्छा लगेगा, क्योंकि वो पांच नंबर क्वेश्चन को पढ़ता नहीं बैठेगा आपके नए Paper में ही, वो बैठेगा किसमें, एक नंबर क्वेश्चन से चालू करेगा, फिर एक से जब चलेगा फ्लो उसका, तब जाके वो कहाँ जाएंगे, पांच नंबर छह नंबर में जाएंगे। तो शुरुआत तो आपको एक नंबर से करना है, उसके बाद कैसे करना है मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक। अब रिक्त स्थान की पूर्ति आ गया, अब इसको कैसे करना है। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बोलते हैं कि सर मैं पूरा लिखना पसंद करता हूं, तो भाई ये भी कर सकते हो, लेकिन अगर आपको क्या करना है, आपको थोड़ा टाइम बचाना है, है ना, थोड़ा टाइम कैसे बचाओगे आप, ये सब मत लिखो ना भाई, आपको सिर्फ सिर्फ उसका उत्तर लिखना है तो वो भी कर दो, लेकिन आंसर जो सही सलामत लिखना। कैसे? अब आप लिखे क्या, उत्तर क्रमांक, अच्छा ये को उत्तर लिखना पूरा भी लिख सकते हो ना, उत्तर क्रमांक एक का ये क्या आएगा बच्चा, ये आएगा बा, क्लियर। या फिर कुछ बच्चे english मीडियम वाले हैं उनको लिए बोलना चाहूंगा मैं, क्या लिखना आप, Answer number, answer number one, इसमें लिख देना सेक्शन बी, क्लियर। वैसे वन रहेगा, ए का कर देना, ठीक है। english वाले बच्चे ध्यान देना, अगर hindi medium वाले बच्चे भी ऐसा लिखता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस सही सलामत लिखना कि एक का बी है एक का अ है, ये सही सलामत लिखना। फिर आपको कैसे लिखना है, पहला का आंसर क्या आएगा, तो उसको चुपचाप आप सीधा क्या करोगे, आंसर या फिर उत्तर लिखना, उत्तर लिखना क्या किसका है भाई, एक का, एक। आंसर क्या आएगा, खाली सब प्रतिवर्ती क्रियाओं के लिए उत्तरदायी है भाई। कौन प्रतिवर्ती के प्रतिवर्ती क्रियाओं के लिए उत्तरदायी है, तो लिख देना सर, जैसे मेरु रज्जु है अगर, तो लिख देना मेरु रज्जु। फिर ये उत्तर लिखने के बाद आप क्या करना बच्चा, बिल्कुल ये कर देना हाईलाइट नीचे में, अगर अंडरलाइन अच्छे से कर दे तो उनको पता चल जाएगा कि आपने किसको बनाया है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो उसको एक एक अंक में लिख दिया रहते हैं, किसको, एमसीक्यू वाला में एक एक लाइन लिख दिया रहता है, तो उसमें अंडरलाइन नहीं रहता और इसमें अंडरलाइन रहता है तो फर्क पता चल जाता है जांचने वालों को, वो क्या रहता है सही विकल्प और ये क्या रहता है भाई खाली स्थान, तो खाली स्थान में इसमें अंडरलाइन कर ही देना याद से भाई, ठीक है। अगर चाहो तो आप भी लिख सकते हो क्या, मेरुरज्जु प्रतिवर्ती क्रियाओं के लिए उत्तरदायी है और नीचे में अंडरलाइन कर सकते हो, ये भी कर सकते हो, लेकिन टाइम बचा देना आप यहां तक, ठीक है। ऐसे करना। फिर दूसरा क्या है, विरंजक चूर्ण का सूत्र है, फिर दूसरा आंसर उत्तर दो, क्या कर देना बच्चा, सी ए ओ सी एल टू लिख देना। फिर क्या करना है सर, अंडरलाइन करना है, ठीक, ये कर देना। यहां तक की बात समझ में आई, क्लियर। फिर अब देखना क्या वो बोलता है sir, C S three C O H का आईयूपीएसी नाम क्या होगा भाई, तो ये क्या बोलता है सर, ये आपका एथेनोइक एसिड है। क्या कर रहे हैं, फिर लिख देना उत्तर तीन एथेनोइक अम्ल। बात समझ में आई, ऐसा आप कर सकते हो भाई किसके, आपके रिक्त स्थान में। इसी प्रकार इसमें भी कौन सा बाएं हाथ का नियम है उसको भी डाल देना, किसी भी खाद्य संग्रह प्राय प्रथम पोषक स्तर क्या होता है उसको भी लिख देना, मतलब क्या एक एक लाइन में लिख देना, लेकिन अंडरलाइन नीचे में कर ही देना। ये आपका प्रारूप था भाई, यही क्वेश्चन आएगा ऐसा मैं बोल नहीं रहा हूं, ठीक है। ये आपको प्रारूप के लिए मैं बताया हूं, कैसे लिख रहे हैं उसके बारे में बताया हूं, ठीक है। यहां तक की बात समझ में आई। अब हम देखते हैं क्या, अब देखते हैं उचित संबंध जोड़िए, वो कैसा आता है सर प्रश्न, उस पर चलते हैं। वो बोलेगा उत्तर क्रमांक एक कस्सा, फिर लिख दो भाई क्या, उत्तर क्रमांक कहां लिखना है सर, तो बच्चा बोलेगा सर हम तो ऊपर में ही लिखते हैं, तो ठीक है ऊपर में लिखना, क्योंकि आपको तो भाई फुल नंबर मिलने वाला है अच्छे अच्छे राइटिंग और सुंदर सुंदर गोल गोल राइटिंग लिखने पर, है ना। तो आप हेडलाइन ऊपर में लिख देना, मतलब क्या आप क्या करना है, पेज लिए हो, ठीक है, एक पेज पूरा कवर ले लेना किसके लिए, एमसीक्यू के लिए लिख दिए। दूसरा पेज में गए, है ना, जैसे एक पेज है, जैसे ये पेज है, है ना, एक पेज कवर कर दिए, फिर दूसरा पेज पलटे, उसमें लिख दिए क्या, उचित संबंध जोड़िए, सॉरी रिक्त स्थान जोड़ दिए। अब तीसरे में आए, उसमें उचित संबंध जोड़िए के लिख दो, ऊपर में सबका ये रहेगा। और इसको कोशिश करना ब्लैक पेन में लिखने का, और इसको कोशिश करना ब्लू पेन में, ये तो कॉमन सी चीज है, पता ही होगा, अगर नहीं पता था तो लिखना ही है भाई, ठीक। अब ये कर रहा, आप क्या करना है इसके लिए, क्या आंसर, इसके लिखने का तरीका ये है सर, ये लिखने के बाद आपको बिल्कुल मेंशन कर देना है क्या, कि ये क्या है, उचित संबंध है, उचित संबंध है, ये चीज बिल्कुल मेंशन कर ही देना बच्चा, क्योंकि जांचने वालों को पता नहीं है कि आप क्या लिख रहे हो ना, वो उसको देखकर एकदम पता नहीं चलता। तो ये भी लिख दो, सिर्फ और सिर्फ पांच सेकंड लगता है, लिख देना। फिर क्या करना, अब आपको करना है, ये जो अब अब आ रहा है तो क्या करना है आपको, यहां पर करना है आ, उसके बाद इधर लिख देना है आपको सही उत्तर। क्या, क्या लिखना है बच्चा, इधर कहां गया जी, हाँ ये लिखना है आपको सही उत्तर, यहां लिख देना है सही उत्तर। अब कोई बोलेगा मुझे सर अ लिखो ब लिखो फिर लास्ट में सही उत्तर लिखो, है ना, सही उत्तर लिखो, तो भाई वो लंबा करने की जरूरत नहीं है। अ लिखने पर आपको क्वेश्चन पता चल जाएगा, सही उत्तर को इधर लिख दो। फिर क्या करोगे, बारी बारी से जैसे उत्तर अब अ के अंतर्गत आया क्या, लेंस की क्षमता का मात्रक है, ये यहां पर लिख देना। उसका सही उत्तर क्या है सर, मैं देख लूंगा इधर से सी डायप्टर, तो यहां लिख दूंगा क्या, सी डायप्टर, डायप्टर। क्लियर हुआ। फिर दू, दूसरा चलूंगा क्या, उत्तल दर्पण में क्या होता है सर, उत्तल दर्पण में क्या होता है, वो जैसे वाहन के पीछे को देखना होता है, तो मैं क्या करूंगा, उत्तल दर्पण, उसका आंसर क्या हो जाएगा डी।
वाहन के पीछे को देखना। तो इस प्रकार में चारों को लिख दिया सर, कैसे? अनुवांशिक के जनक है मेंडल, तो अनुवांशिक के जनक मेंडल। फिर द्रव धातु कौन सा है सर? द्रव धातु है ब्रोमीन, द्रव सॉरी द्रव धातु है पारा और द्रव अधातु है ब्रोमीन। ये सब इधर बारी बारी से लिख दिया। तो ऐसा करने से मेरा उचित संबंध जोड़िए भी क्लियर हो गया, क्योंकि मुझे समझ में आ गया सर कि एक एक नंबर क्वेश्चन लिखा जाएगा और कितना सरल तरीके से लिखना है। ये क्लियर हुआ, यहां तक की बात समझ में आई। अब मैं बोलूंगा टाइम को लेके, तो भाई ये इतना लिखना है, हालांकि मैं बोलने में ज्यादा टाइम लग गया जितना आपको लिखने में नहीं लगेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट देना है इसमें। कितना? पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट देना है आपको किसमें भाई, वो बात कर रहा हूं मैं किसमें, पंद्रह मिनट आपको लगेगा एमसीक्यूज और फिल इन द ब्लैंक्स और मैच द फॉलोइंग में। मतलब पर क्वेश्चन में पर ने जो है आपको चलोगे उसमें एक नंबर के लिए एक मिनट देना है। मतलब मैं अगर बात करूं तो आपको यह समझ में आया बच्चा कि एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट देना ही है। ठीक, उसी प्रकार पता चला सर कि पंद्रह क्वेश्चन है मेरा शुरू में, उसमें पंद्रह मिनट गया। चलो अब हम बात करते हैं टाइम मैनेजमेंट की और शब्द सीमा के बारे में बात करेंगे। ठीक, तो ये हुआ समझ में आया, इतना तो समझ में आया, इसमें कितना लिखना है क्या लिखने वाली बात ही नहीं है। अब आपको पता चल गया कि आपका जो तीन घंटा है, है ना, मतलब 180 मिनट, उसमें से आपका निकल गया भाई पंद्रह मिनट निकल गया। ठीक, अब हम चलते हैं दो नंबर के क्वेश्चन, और दो नंबर के क्वेश्चन में कैसे कितना लिखना है इस पर चर्चा करते हैं। तो अब देखो, अब दो नंबर क्वेश्चन आएगा, वो कितना आया सर, वो आएगा पांच। दो नंबर का क्वेश्चन कितना आने वाला है भाई, दो नंबर का क्वेश्चन आ रहा है पांच, है ना। टोटल कितना आ रहा है, मतलब दस नंबर का क्वेश्चन आएगा दो नंबर का। ठीक है, अब लिखना कितना बोल रहा है वो, वो बोल रहा है सर कि मुझे लिखना है, मुझे लिखना है कितना भाई, तीस शब्द में लिखना है बोल रहा है। चलो यहीं पर चर्चा कर लेते हैं। अब वो तीस शब्द बोल रहा है मतलब क्या बच्चा, वो बोल रहा है सर कि मुझे तीस शब्द लिखना है। कौन? आपके बोर्ड जो है CGBOARD बोलता है कि दो नंबर के प्रश्न को तीस शब्द में लिखना है। तो चलो भाई तीस शब्द लिखना मतलब हमें क्या करना है, काउंट करना है क्या? हमें काउंट नहीं करना है बच्चा। तीस शब्द मतलब क्या बोल रहा है वो, उसका मतलब ये है कि आपको पेपर हॉल में बैठे बैठे काउंट करना है कि एक शब्द हुआ, दो शब्द, तीन शब्द, चार, ऐसा नहीं है। आपको क्या करना है, मुश्किल से चार से पांच लाइन लिखना है। हाँ, हमारा तात्पर्य रहेगा चार से पांच लाइन लिखना। मतलब ये बोलूं कि दो नंबर के क्वेश्चन है सर, तो चार से पांच लाइन में उसका आंसर मैं दे दूं और सटीक दे दूं। ठीक, तो ऐसा करेंगे कब, जब वो क्या पूछेगा, दो नंबर क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, दो नंबर के क्वेश्चन में हमें लिखना है तीस शब्द। क्लियर हुआ? तीस शब्द मतलब क्या सर, चार से पांच लाइन, चार से पांच लाइन, उससे ज्यादा नहीं और सटीक लिखेंगे, ज्यादा टाइम पास करना ही नहीं है अपन को। क्लियर? अब, अब क्या बोलता है वो, बोलता है तीन अंक, देखो तीन नंबर के जो क्वेश्चन उसके लिए अधिकतम पांच शब्द, मतलब क्या बच्चा, तीन अंक के लिए कितना शब्द बोल रहा है, तीन अंक के लिए पचास शब्द मतलब क्या भाई, मैं बात करूं अगर सर पचास शब्द बोल रहा है मतलब क्या, तो अगर उसके लिए मैं तीन चार से पांच लाइन बोला हूं दो दो नंबर के लिए, तो इसके लिए मुझे एक बात करना पड़ेगा सर छह से सात लाइन, मुझे छह से सात लाइन, वो भी क्या है मैक्सिमम है भाई। कुछ क्वेश्चन इतना इजी रहता है कि दो से तीन लाइन में भी हो जाता है, है ना। तो छह से सात लाइन से ज्यादा एक्स्ट्रा लिखना नहीं है। कितने में सर, तीन अंक के क्वेश्चन में। ये कितने नंबर के आने वाला है सर, ये आने वाला है चार क्वेश्चन। चलो मैं बारी बारी इसका टाइम मैनेजमेंट भी बता दूं क्या आपको, चलो वैसे ही करते हैं। तो देखो ये आएगा सर, इतना लाइन लिखना है, तीन से कितना भाई, छह से सात लाइन, तीन अंक के क्वेश्चन को, चार से पांच लाइन दो अंक के क्वेश्चन को। अब टाइम कितना देना है, टाइम पे अगर चर्चा करें तो हमें पता चलता है सर कि 15 मिनट में चला गया किसमें, एमसीक्यूज और मैच द फॉलोइंग और फिल इन द ब्लैंक्स में चला गया। ठीक है सर। अब उसके बाद मैं आगे बढ़ा दो नंबर क्वेश्चन में, मुझे पता चलता है सर दो नंबर क्वेश्चन जो दस क्वेश्चन आ रहे हैं, सब दस क्वेश्चन में अगर मैं दो दो क्या करूं, दो दो अंक क्वेश्चन है उसमें दो दो मिनट लग रहा है एक क्वेश्चन में, तो दस क्वेश्चन देखो कैसे पांच क्वेश्चन आ रहा है, तो पांच क्वेश्चन आ रहा है सर तो दस नंबर मिलेगा मुझे, तो क्यों ना दस नंबर मिल रहा है तो बीस मिनट दे दूं, मतलब पर क्वेश्चन को दो दो मिनट दे देता हूं, है ना। तो मुझे क्या पता चलता है कि इसके लिए मैं निकाल दिया कितना भाई, दो अंक के क्वेश्चन के लिए दो अंक को मैं दे दिया कितना नंबर भाई, कितना कितना नंबर दे दिया क्वेश्चन को, दस नंबर का आ रहा है उसमें बीस मिनट दे दिया मैं, कितना भाई बीस मिनट। दो अंक के क्वेश्चन को बीस मिनट में मैं डील करूंगा। कितना लाइन लिखूंगा मैं, चार से पांच लाइन। ठीक, यहां तक की बात समझ में आई। अब 20 मिनट सफिशिएंट है कैसे भाई, एक क्वेश्चन को लेना, उसको देना कितना भाई, उसको देना आप कितना है, देखो पांच क्वेश्चन आता है उससे, है ना, पांच क्वेश्चन है तो पर क्वेश्चन को चार मिनट दे दो ना भाई, दो अंक मिल रहा है मतलब एक अंक के लिए दो, आप क्या कर रहे हो दो मिनट दे रहे हो, दो अंक के लिए चार मिनट दे रहे हो, तो पर क्वेश्चन को चार मिनट में लिख दो तुरंत चार लाइन, एक मिनट में एक लाइन लिखा है, दूसरा मिनट में दूसरा लाइन, तीसरा मिनट में तीन लाइन, है ना, ऐसा करके आप क्या कर दिए चार लाइन लिख दिए, तो आपको मिल गया क्या भाई, चार पंचे बीस करके बीस मिनट में आपको मिल गया टोटल दस नंबर मिल जाएगा। ठीक, अब इसके तीन अंक, तीन अंक के क्वेश्चन के लिए आपको देना है मैक्सिमम, इसको देना है आपको आठ। कैसे भाई आठ कैसे, अब देखो तीन अंक के क्वेश्चन है, अब आठ तिया चौबीस, सॉरी आठ चौक बत्तीस होता है, लेकिन अगर मैं बात करूं कितना आएगा सात से दस क्वेश्चन, देखो सात से दस, देखो <clears throat> सात से दस मतलब टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन तीन गुना चार है, मतलब तीन नंबर के जो प्रश्न है वो टोटल कितना आ रहा है भाई चार। तो मतलब मुझे पता चल रहा है सर कि कितना नंबर मिल रहा है मुझे, बारह नंबर मिलेगा इससे। अब ये बारह नंबर तो मिलेगा सर, उसके लिए कितना लिखना है मुझे, सात, छह से सात लाइन लिखना है। अब प्रत्येक को कितना नंबर देना है मुझे, कितना क्या देना है, कितना मिनट देना है ताकि मैं अच्छे से लिख सकूं। तो मुझे पता चलता है सर कि इसको मुझे देना पड़ेगा पच्चीस मिनट, पच्चीस मिनट। अब ये पच्चीस मिनट कैसे दूंगा मैं, प्रत्येक क्वेश्चन को छह छह मिनट दूंगा सर, छह मिनट में एक क्वेश्चन करूंगा मैं, एक क्वेश्चन को करूँगा छह मिनट में। तो छह चौक हुआ क्या? चौबीस मिनट के आसपास। मतलब राउंड फिगर में चलूं तो पच्चीस मिनट दे रहा हूँ किसमें भाई? पच्चीस मिनट दे रहा हूँ मैं तीन नंबर के क्वेश्चन जो कि आ रहा है चार। बारह नंबर क्या आएगा? तो बारह नंबर आपको मिल जाएगा तुरंत। यहाँ तक की बात समझ में आई? ठीक? कितना लिखना है समझ में आया बच्चा? ठीक, अब चलो देखो, और क्या बोलता है? ग्यारह से चौदह तक, है ना? मतलब जो चार क्वेश्चन आ रहा है, उसको कितना लिखना है? पचहत्तर शब्द। अब इसमें थोड़ा सा आपको लगेगा टाइम, और आपको देना है क्या भाई? पचहत्तर शब्द देना है। अब पचहत्तर शब्द बोल रहा है मतलब क्या बच्चा? आपको देना है पचहत्तर शब्द बोल रहा है मतलब आपको देना है बच्चा कितना? हमने दिया था छह से सात लाइन दिया था सर उसमें, और इसमें लेना है अब अपन को चौदह से पंद्रह लाइन के आसपास। या फिर ये बोलूं सर कि अगर मैं पूरा एक पेज भी भरना चाहूँ, एक पेज लूँगा जो ए फोर साइज़ का रहता है नॉर्मल पेपर, उसका एक पेज को कंप्लीट में भर सकता हूँ किसमें भाई? चौदह मतलब चार नंबर के क्वेश्चन पे, जिसमें लिखना है मुझे पचहत्तर शब्द। काउंट करना ही नहीं है, पचहत्तर शब्द मतलब बोल दिया मतलब पचहत्तर काउंट नहीं करना है, कौन टाइम पास करता रहेगा, आपको पूरा कंप्लीट कर ही देना है किसको, उस पेज को, ठीक है। और अगर आवश्यकता पड़े तो डायग्राम बना दो, तो डायग्राम बनाओगे, डायग्राम को बनाए को छोड़कर इधर चौदह पंद्रह लाइन लिख रहे हैं ना, डायग्राम को मत काउंट कर देना आप, ठीक है, वो करना ही है आपको, क्वेश्चन देखकर समझ में आ जाएगा। जैसे पूछा क्या, वो पूछा है सर क्या चार नंबर क्वेश्चन में पूछ दिया है, धातु के बारे में क्या लिखना है, धातु कर्म को समझाइए और झाग उत्प्लावन विधि को समझाइए बोल दिए, ठीक है, झाग उत्प्लावन विधि को समझाइए, झाग उत्प्लावन, अरे बार बार क्यों हो जा रहा है जी चेंज जी, हम्म मैं क्या बोल रहा था, झाग उत्प्लावन। देखो अभी क्या है, क्लास लेना बंद क्या हुआ, बच्चों का क्लास कंप्लीट हो गया तो बार बार ये बात ही नहीं मार रहा है ना, झाग उत्प्लावन विधि। अब ये लिखना बच्चा, अब जैसी झाग उत्प्लावन विधि लिख दिया आप, अब आपको समझ में आ गया सर कि मुझे इसका क्या करना है भाई, डेफिनेशन देना है। तो आपको बिल्कुल इसका चार से पांच लाइन में क्या चला गया, डेफिनेशन में चला गया। अब चार से पांच लाइन डेफिनेशन दिया आप, उसके बाद क्या करना है, उसका स्ट्रक्चर भी बनाना है। अब चार से पांच डेफिनेशन दिए, स्ट्रक्चर लिख दिए, और उसका क्या लिखे, उसका क्रियाविधि भी बताना है, डेफिनेशन, उसके बाद क्रियाविधि। तो ये जो आपको पूरा एक पैच कवर कर देगा और आपको मिल जाएगा क्या, चार अंक मिल जाएगा भाई। इसका पूरा वीडियो मैं बनाया हूं बच्चों, आप देख सकते हो हमारे प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो आपको एक पेज देना है चार अंक के लिए। इसमें कितना समय देना है हमें, हमें देना है सर तीस मिनट लगेगा चार अंक के क्वेश्चन में टोटल। मतलब क्या, चार अंक के क्वेश्चन कितना आ रहा है सर, चार अंक के क्वेश्चन आएगा चार, मतलब एक क्वेश्चन को अगर मैं बात करूं तो सात से आठ मिनट दूंगा, सात से आठ मिनट दूंगा, तब जाके क्या होगा सर, वो जो है आपके चार अंक के क्वेश्चन बनेगा मुझसे। मतलब हम अगर बात करें तो हम यहां पर लिख सकते हैं चार अंक, देखो दो अंक के क्वेश्चन में बीस मिनट दिया, तीन अंक के क्वेश्चन में हमने दिया कितना भाई, पच्चीस मिनट दिया, ठीक है बच्चा। और चार अंक के क्वेश्चन में हमने दिया कितना, हमने दिया तीस मिनट। तीस मिनट क्यों दिया? क्योंकि हमारे एक क्वेश्चन को हमें लग रहा है आठ मिनट साढ़े सात मिनट लगेगा, क्योंकि हमें डायग्राम भी बनाना है। मतलब ये आइडियल कंडीशन है बच्चों, इतना बना के ही चलना है आपको, है ना, इतना लेके चलना है तब जाके आपके पास पांच से दस मिनट लास्ट में रिलैक्सेशन के लिए आपको टाइम मिलेगा। और जो बड़े बड़े अंक के क्वेश्चन उसके लिए आपको पैंतालीस मिनट चालीस मिनट का टाइम टेबल मिलेगा, ठीक है, टाइम बनेगा इसके लिए, है ना। स्ट्रेटजी देखो तो इतना चलोगे। अब ये बोलूंगा कि सर ये एक क्वेश्चन को सात मिनट बोल रहे हो, तो कभी-कभी ये हो सकता है कि आपका लिखने, कई बच्चों का क्या होता है, लिखने का तरीका क्या होता है, स्लो रहता है, तो उसको तीस मिनट ना लगकर पचास मिनट लगे। हो सकता है कि वो दो नंबर के क्वेश्चन को बहुत जल्दी लिख दे तो बीस मिनट क्या, वो तो पंद्रह मिनट और बारह मिनट में ही खत्म कर दे, है ना। तो लेकिन ये सबके लिखने का तरीका मैं एवरेज लेके चल रहा हूं और ऐसा करना भी चाहिए आपको, है ना, अगर आपसे होता है तो। नहीं तो फिर क्या करना है आपको, मैनेज तो करना ही है एग्जाम टाइम टेबल में। और कैसे करना है मैं आपको थोड़ा वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कैसे आपको टाइम मैनेज और करना है। अगर ये नहीं होता तब की बात है, लेकिन ये चलते हैं डाटा बना के चलते हैं भाई, स्ट्रेटजी बनाना पड़ता है हर युद्ध में। क्या करना है भाई, हर युद्ध लड़ने के लिए रणनीति बनाना पड़ता है, वैसे आज रणनीति बनाते हैं एग्जाम में लिखना कैसे उस पर, है ना। तो ये समझ में आया। फिर अब चलते हैं पांच अंक के जो दो क्वेश्चन आ रहा है सर, उसमें कितना लिखना है, अधिकतम सौ शब्द। दो पेज भर दो बच्चा, दो पेज भर दो अगर वो पूरा पांच अंक के क्वेश्चन आ रहा है। अब वो पूछता है ऑक्सीजन गैस बनाने की विधि को समझाइए, ऑक्सीजन गैस बनाने की पूछ दिया क्या, ऑक्सीजन गैस बनाने की वो पूछता है, अगर क्या पूछ दिया, <clears throat> ऑक्सीजन गैस की स्ट्रक्चर बनाइए, ठीक है, साथ में क्रिया विधि समझाइए, क्रिया विधि O2 की, ठीक है, और र, क्या रासायनिक समीकरण भी दीजिए। तो भाई इसमें कौन सौ सौ शब्द के लिए लाइन गिनता रहेगा? तो आपको क्या करना है, पहले तो एक अच्छा से एक पेज लेना है ए फोर साइज का, स्टार्टिंग में जो है उसमें उसमें पूरा आपको डायग्राम बनाना है। दूसरे में उसके या फिर नीचे में लिख दो थ्योरी थोड़ा बहुत, क्या कि ऑक्सीजन गैस क्या होती है, ये जलने में क्या करती है, जलने में सहायक है कि नहीं है, श्वसन में काम आता है, लिखो भाई, मैं बताया हूं कैसे लिखना है। फिर अगले पेज में जाना, उसमें लिख देना क्या, केमिकल रिएक्शंस, रासायनिक समीकरण, उसको चार से पांच लाइन में लिखो। फिर नीचे जाना, थ्योरी को लिखो, कैसे इसमें किसकी जरूरत पड़ती है, के एम एन फोर की जरूरत पड़ती पड़ती किसकी पड़ती है, ये सब पूरा थ्योरी लिखो। पूरा लिखने पर आपको दो पेज कंप्लीट भरा जाएगा, मतलब एक पूरा पन्ना खत्म, पांच अंक आपको मिल गया। अब इसमें कितना टाइम देना बच्चा, आपको देना है इसमें चालीस मिनट देना है। कैसे चालीस मिनट सर, अब मैं देखता हूं, चर्चा करता हूं कैसे। देखो सौ शब्द है भाई, सौ शब्द है, हमने बात किया था सर इसमें बीस मिनट चला गया, एक अंक के क्वेश्चन में मैंने बात कर लिया था पंद्रह मिनट का, ठीक है। अब चार अंक के क्वेश्चन में तीस मिनट हो गया और पांच अंक के क्वेश्चन में मैंने दे दिया, पांच अंक के क्वेश्चन में मैंने दे दिया 40 मिनट बच्चा, ठीक है। अब 40 मिनट दे दिया, क्यों? क्योंकि सर दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है तो एक क्वेश्चन को 20 मिनट लग रहा है तो दूसरा क्वेश्चन को भी 20 मिनट दूंगा, 20-20 मिनट में बांट दिया, दो क्वेश्चन को पांच अंक आ रहे हैं उसमें, ठीक है। अब देखो कितना मिनट आपका निकल गया, तो 180 मिनट में कितना बचा, देखो 15 मिनट इधर है, काउंट कर लो, 15 20 हुआ कितना भाई 35, 35 और 25 हो गया आपका 60 मिनट, 60 मिनट मतलब एक घंटा तो यहां खत्म हो गया। एक क्वेश्चन, दो, दो नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन करते ही आपका एक घंटा खत्म, बेल बज गया एक घंटा वाला, ठीक है। फिर चार अंक के क्वेश्चन में आते हो, आपको आधा घंटा देना है चार क्वेश्चन में, सतत साढ़े सात आठ मिनट लगता है, उसमें आधा घंटा खत्म, डेढ़ घंटा खत्म। अब आपका मन में प्रेशर होना चालू हो गया, डेढ़ घंटा हो गया यार, मैं सिर्फ चार ही क्वेश्चन बस किया हूँ, चार नंबर के क्वेश्चन के हो, पांच और छह अंक का बचा है, तो है भी कितने, पांच अंक और छह अंक के क्वेश्चन तो चार ही बस है, तो उसके लिए कितना बचा है, पूरा डेढ़ घंटा बचा है। ये मन में पॉजिटिव लाना उस टाइम में। फिर लिखना अच्छे से, कैसे लिखना है सर, दो क्वेश्चन है तो उसको चालीस मिनट दे देना, मतलब दो घंटा दस मिनट तक, है ना, मतलब कितना मिनट हुआ भाई, एक सौ तीस मिनट हो गया। ये देखो काउंट करो, ये कंप्लीट हुआ कितना, एक घंटा, एक घंटा तीस मिनट, फिर चालीस मिनट, दो घंटा दस मिनट हुआ। अब आपके पास कितना बचा बच्चा, अब आपके पास बचा सिर्फ और सिर्फ पचास मिनट बचा लास्ट के लिए। अब उस लास्ट के पचास मिनट में जो बचा है बच्चा, है ना, जो बचा है बच्चा, मतलब आपको बोल रहा हूं बच्चा, कैसे, अब वो पच, देखो दो घंटा दस मिनट हुआ, वो पचास मिनट बचा, उसमें आपको क्या करना है सर, उसमें भी पैंतालीस मिनट लगा दो, किसमें, छह अंक के क्वेश्चन में, क्योंकि आपको क्या करना है भाई, आपको छह अंक के क्वेश्चन जरूर करना है, और छह अंक के क्वेश्चन अगर करोगे तो भाई पूरा पूरा मार्क्स मिलेगा। दो क्वेश्चन है सर, उसमें कितना लिखना है, डेढ़ सौ शब्द बोल रहा है, मतलब डेढ़ डेढ़ पेज आप कर सकते हो, डेढ़ डेढ़ पन्ना कर सकते हो, मतलब तीन पेज भर ही देना है, तीन पेज भर ही देना है, मतलब क्या, लिखने पर जोर देना है और साथ में स्ट्रक्चर भी आ जाएगा उसमें, ठीक है, क्लियर हुआ। तो ये आ जाएगा आपके छह नंबर के क्वेश्चन में। तो कितना मिनट हुआ भाई, देख लो, काउंट कर लो, ये होगा छह नंबर के क्वेश्चन, छह अंक के क्वेश्चन, ये हो गया आपके तीन पेज में आ जाएगा कंप्लीट। कितना मार्क्स देना है इसमें, पैंतालीस मिनट देना है हमें ना, पैंतालीस मिनट देना है, पैंतालीस मिनट या फिर चालीस मिनट के आसपास देना है। पैंतालीस मिनट देना ज़्यादा सही रहेगा बच्चा, क्योंकि हमें बाईस से तेईस मिनट लगेगा एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए, है ना, ठीक है। अब ये प-, पैंतालीस मिनट हुआ, पहले एक अंक के क्वेश्चन में पंद्रह मिनट, बीस मिनट दो अंक के क्वेश्चन में, फिर पच्चीस मिनट तीन अंक में, तीस मिनट देना है चार अंक के क्वेश्चन में, फिर देना है चालीस मिनट देना है किसमें भाई, पांच अंक के क्वेश्चन, और बच्चा किसमें आपके पैंतालीस मिनट से लगभग छह अंक के क्वेश्चन। काउंट करो, पाँच दस पंद्रह, पाँच दस पाँच पंद्रह हुआ, हासिल आ गया एक, बोल दो, है ना, दो चार छः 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 तीन कितना हुआ भाई, नौ नौ चार हो गया आपका तेरह, तेरह चार सत्रह, एक सौ पचहत्तर मिनट। अब बचा कितना भाई, लास्ट के पांच मिनट बच्चा बच्चा ये कंप्लीट करने के बाद ये आइडियल कंडीशन है, ऐसा करके चलना है, ऐसा मान के चलना। अगर नहीं होता मैनेज उसके बारे में बताने वाला हूँ, आने वाला हूँ। अब ये बच्चा पांच मिनट, उसमें आपको सबको एक बार देखना है कि सबने आप अच्छे से लिखे हो कि नहीं, रोल नंबर सब चीज़ लिखा है, अपने उत्तर क्रमांक लिखा है, सही उत्तर है, ये सब आपने लिखा है कि नहीं, इसके बारे में आपको लास्ट में पांच मिनट में देखना है, पांच से दस। अब कभी कभी क्या होता है कि आपको ये जो है पैंतालीस मिनट जरूर निकला है, ये सिर्फ चालीस मिनट में मैनेज हो जाता है सर, छह अंक के क्वेश्चन, ये भी हो सकता है, फिर टाइम बच जाता है। जो टाइम बचता है उसमें आपको पूरा रिपीट करना है, देखना है भाई क्या आपने लिखना है और कैसे लिखा है इसको। ठीक है बच्चा, यहाँ तक की बात क्लियर हुई। तो इस प्रकार आप जो है पूरा टाइम मैनेज कर लेंगे और कैसे आपको लिखना है ये भी आपको समझ में आ गया बच्चा। क्लियर, यहाँ तक की बात समझ में आया। और लिखना कैसे है ये भी बता दिया मैं। अब Sample Paper भी देख लिए, समझ भी गए कैसे लिखना है, मेंटलिटी कैसे होता है उस पर चलते हैं। अब मेंटलिटी के बारे में चर्चा करें तो आपको ये समझ में आया होगा बच्चा कि सर माइंड जो है, माइंड जो है रिलैक्स नहीं रहता है ना, इस पर चलते हैं। अब ये माइंड रिलैक्स नहीं रहता, उस पर अगर चलूं तो ये चीज समझ में आता मुझे कि सर एग्जाम के पूरे दौरान मुझे प्रेशर था, कैसे मैं कितने मिनट में क्या लिखूं, इसका मुझे प्रेशर था। तो मैंने बताया आपको कि शुरुआत करना है आपको एक नंबर के क्वेश्चन से। अब शुरुआत एक नंबर के क्वेश्चन से कर दिए तो आपको माइंड में इतना पता चल गया कि पंद्रह नंबर आपके मुट्ठी में है, आपको पंद्रह पंद्रह कर ही देना है और कुछ डाउट आ जाएगा आपको, उसको छोड़ देना और बीच में करूंगा करके छोड़ सकते हो या फिर लास्ट में भी करूंगा करके छोड़ सकते हो अगर डाउट आता है तो। लेकिन पूरा कोशिश करना उसको पंद्रह मिनट के जो शुरू दौरान है उसमें आपको कर ही देना है। डाउट अगर आता है तब जाके आप छोड़ना, भले लास्ट में करूंगा करके, लेकिन आपको करना ही है, छोड़ के नहीं आना है, क्योंकि आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगा। गलत लिखोगे तो मार्क्स ही नहीं मिलेगा, है ना। लेकिन नेगेटिव मार्किंग वाली बात ही नहीं है जैसे कि आज के कॉम्पिटिशन एग्जाम में होती है, तो आपको छोड़ के आना ही नहीं है, पहला चीज। फिर उसके बाद अब कुछ बच्चा बोलता है कि सर हमारी मम्मी पापा बोलते हैं या फिर हमारे गुरुजी बोलते हैं, हमारे सर बोलते हैं, हमारे मैडम बोलते हैं कि जो क्वेश्चन आता है वही करिए। मैं भी इसके पक्षधर हूं भाई, लेकिन कुछ हद तक मुझे लगता है कि सीक्वेंस जो बनाया है बोर्ड उस पर चला जाए, या फिर ये अगर बात करूं तो जो दो नंबर के क्वेश्चन आ रहा है सर उसको ना मुझे थोड़ा टफ लग रहा है तो मैं क्यों ना तीन नंबर से चालू करूं, उसे कर सकता हूं, तो ये भी कर सकते हैं। अगर कुछ कोई बोलता है कि छह अंक की शुरुआत करना चाहूंगा, तो बच्चा कभी-कभी क्या होता है हम भूल जाते हैं कि हमारे पास कितना टाइम बचा है, हमारे पास अभी तो फुल टाइम है करके हम छह अंक के क्वेश्चन चालू कर दिए हैं, पता चलता है डेढ़ घंटा तो हमारे छह अंक के क्वेश्चन में निकल गया। अब बच्चा डेढ़ घंटा में हमें एक नंबर क्वेश्चन करना, दो नंबर क्वेश्चन, चार अंक के क्वेश्चन करना, तीन अंक के क्वेश्चन करना है, तो भाई साइकोलॉजिकल प्रेशर आता है माइंड में, इस चीज पर काम करना पड़ता है उस एग्जाम के दौरान। तो उस प्रेशर, ये बेवजह का प्रेशर क्यों क्रिएट करे, हमें क्या करना है, हमें उस टाइम में शुरुआत करना है, एक नंबर क्वेश्चन से करना है और जो आता है आपको एग्जाम में वो करना चालू करना है। तो शुरुआत करेंगे कहाँ से, जो छोटे क्वेश्चन उससे करना है, क्योंकि आपके माइंड को संकेत जाना चाहिए कि आपने बहुत सारा क्वेश्चन कर रखा है, आपके मन में पॉजिटिविटी आना चाहिए उस दौरान, एग्जाम के दौरान।
तो शुरुआत करना एक नंबर के क्वेश्चन से। अगर आपको लगता है कि आप जो है क्वेश्चन देखो जब शुरू में आपको लगता है कि आप पूरा हैंडल कर पाओगे, तो क्या करना, एक नंबर क्वेश्चन, फिर दो नंबर क्वेश्चन, मतलब आपको चलना है किससे बच्चा, आपको चलना है सीक्वेंस से। कब भाई? जब आपने 100% तैयारी कर रखा है, जब आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई है, जब आपने क्वेश्चन Paper देख लिया तो आपको पता चल गया क्वेश्चन का पैटर्न इजी है या फिर क्वेश्चन नॉर्मल है, तो आप सीक्वेंस से चलना। अगर आपको थोड़ा टफ लगता है तो क्या करना, जो क्वेश्चन आता है आपसे उसके शुरुआत करना। लेकिन भाई ये कंडीशन याद रखना, एक नंबर के क्वेश्चन करने के बाद ही आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन आता है उस पर चलना है। किसी भी हाल में एक नंबर के क्वेश्चन के लिए आपको जो तीन से जो चार पेज आरक्षित रहना चाहिए शुरू के, ये बात मैं आपसे मतलब हम्बल रिक्वेस्ट करता हूं, क्योंकि बच्चों माइंडसेट जो है हमारा जो क्या रहता है उस टाइम में जैसा भी रहे, लेकिन जांचने वाला का माइंडसेट रहता है कि एक नंबर क्वेश्चन शुरू में दिख जाए तो वो पंद्रह पंद्रह नंबर आपको मिल ही जाएगा, पास होने का भी जुगाड़ हो जाता है, ठीक है। हाँ, तो ये बात समझ में आई। फिर एक नंबर क्वेश्चन करने के बाद ही आपको वो क्वेश्चन में चलना है जो बड़ा हो, या फिर वो क्वेश्चन करना है जो आपको याद हो, या फिर अगर अच्छे से कंफर्म है हंड्रेड परसेंट आपको लगता है तो आपको चलना दो नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन, चार नंबर क्वेश्चन, पांच नंबर क्वेश्चन, इस सीक्वेंस से चलना ज्यादा सही रहेगा। और मेरा ये मानना है भाई कि आप जो अभी दसवीं में है बच्चा, जब बारहवीं में भी जाओगे तो आपको एग्जाम का प्रेशर और बढ़ेगा। अभी प्रेशर कम लेना, क्योंकि पहला बोर्ड है, मानता हूं बच्चा, मानता हूं भाई कि पहला बोर्ड है, पहला boardexam है, लेकिन अभी तो कई एग्जाम आने वाले हैं, उसका शुरुआत हो रहा है, अच्छे दिन आ रहे हैं, अच्छे दिन आ गए, ये सोच के चलिए, क्योंकि आपका शुरुआत हो गया। आपको क्या बोल सकता हूं मैं, अगर बोलूं तो कंपटीशन की दुनिया में आपका स्वागत है बोल रहा है आपका cgbse board, है ना। तो आपको मन को एकदम मस्त और अच्छे से चंगा रख के जाना है, कोई टेंशन नहीं लेना है। शुरुआत करना है तो आपको क्या करना है भाई, कहीं कहा जाता है किसी बड़े इंसान या फिर किसी महान शख्स ने कहा था भाई कहीं से निकलोगे तभी तो कहीं पहुंचोगे क्या। तो भाई सब चीज स्ट्रेस को छोड़िए, एग्जाम में मस्त शांत मन से, अच्छे मन से आइए और जाइए और एमसीक्यूज से क्वेश्चन चालू करिए, क्योंकि आपके मन को क्या पता चलता है, पंद्रह नंबर आपको मिल ही गया है ये पता चलता है। तो शुरुआत वहां से करिए, फिर दो नंबर में चलिए, फिर तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर और छह नंबर। लास्ट पांच मिनट बिल्कुल आप क्या करना, पांच से दस मिनट है ना, आपको करना है क्या, रिविजन करना है। कितना बनाया हो, क्या बनाया, क्या पता भाई मैं इसका आंसर ही लिखना भूल गया। आपको हाईलाइट जरूर करना है कि क्या है ये आंसर है, तो नीचे में लिखना बकायदा कि ये आंसर है। जैसे कि इसका क्या, किसी का आंसर आ गया, जैसे मैं अगर बोलूं कोई व्यंजक आ गया है ना गणित, उसका आंसर आया 46.99 आ गया विज्ञान के, मतलब physics के जो आया आंसर, तो क्या करना, यही आंसर है, मतलब यही उत्तर है, ये चीज बिल्कुल लिखना। क्लियर बच्चा, यहां तक की बात समझ में आई? ऐसा करने पर आपको और मार्क्स मिलेगा। यहां पर आपको ब्लैक पेन यूज करना है, ठीक है, ये सब चीज पता ही होगा। तो ये हुआ बात। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जो जिनको लगता है कि कम Preparation हुआ सर, तो बच्चा आपको कम Preparation हुआ है तो आप क्या करना, एमसीक्यूज और मैच द फॉलोइंग और फिल इन द ब्लैंक्स कर ही देना। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन बन रहा है उसको बना देना। पांच नंबर का अथवा कैसे करना उसको, उसके बारे में जब बात आएगा, उत्तर क्रमांक कितना नंबर, जैसे कि चौदह है, उत्तर क्रमांक चौदह का अथवा है तो उसको लिखना अथवा। अब अगर अथवा नहीं है तो उसका उत्तर क्रमांक चौदह ही लिखना, ठीक है। ये ये चीज में गलती नहीं करना है ना। आंसर नंबर फोर्टीन और english में लिखना तो और लिख देना, ठीक। ये सब करना है आपको। तो इस प्रकार आप क्या करोगे भाई, पूरे क्वेश्चन का निपटारा करोगे। कितना लाइन लिखना है ये भी समझ में आ गया, लेकिन माइंड सेट बहुत ज्यादा जरूरी है, माइंड सेट अच्छा रखना है। माइंड सेट अगर आपको क्लियर रहता है तो भाई सफलता पाने के लिए आपको कोई नहीं रोक सकता बच्चा, ठीक है। तो यहां तक की बात समझ में आई। और अगर कुछ दिक्कत होता है बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आप हमसे चर्चा कर सकते हैं, दिए गए नंबर पर आप चर्चा भी कर सकते हैं बच्चों। और हमारा जो क्या है भाई, हमारा जो एग्जाम है बच्चा, वो जो है जबरदस्त तरीके से एग्जाम सीरीज जो है हमारा खत्म भी होता है। और आपके लिए हम यही दुआ करेंगे बच्चा, क्या कि आप जो है क्या करें भाई, पूरा एग्जाम को अच्छे से करके आएंगे और all the very very best मेरे और मेरे पूरे टीम की ओर से बच्चों। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। और हमारे एग्जाम सीरीज मिशन जो आपके लिए था वो हमारा कंप्लीट होता हुआ है बच्चों, और जितना भी बच गया हम बीच बीच में आते रहेंगे, आपसे डिस्कस करते रहेंगे, बात करते रहेंगे। तो तब के तब के लिए क्या करें, ऑल द बेस्ट। गाना भी सुनिए बीच में, जब भी स्ट्रेस फील होता है गाना सुनिए, नेचर से जुड़िए, नेचर से मिलिए, मम्मी पापा से बात करिए, लेकिन स्ट्रेस ना लीजिए, सब चीज़ होगा अच्छे से होगा। आज के लिए इतना ही करते हैं भाई, मिलते हैं अब फिर कभी नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।